आप देख रहे हैं Live7.
नमस्कार, Live7 विशेष में आपका स्वागत है। मैं हूं ज्ञान रंजन। दोस्तों, आज हम विशेष में बात करेंगे, क्या केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कर पाएंगे कमाल। जी हां दोस्तों, शनिवार को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का झारखंड दौरा है। रांची के प्रभात तारा मैदान में भाजपा की विस्तारित कार्य समिति की बैठक है और इस बैठक में लगभग बीस हजार से ज्यादा पार्टी के छोटे बड़े कार्यकर्ता शामिल होंगे और विधानसभा चुनाव को लेकर के केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इस बैठक में गुरु मंत्र देंगे। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि आखिरकार ऐसी क्या स्थिति बनी भारतीय जनता पार्टी के भीतर कि लगातार जिस तरह से भाजपा के चुनाव प्रभारी, भाजपा के सह चुनाव प्रभारी और अब गृह मंत्री झारखंड आते हैं तो सबसे पहले कार्यकर्ताओं के बीच जाते हैं। इसके पीछे की मंशा को समझना होगा। आपने देखा कि लोकसभा चुनाव 2024 के जो परिणाम आए हैं वो परिणाम झारखंड भाजपा के लिए सुखद नहीं है। सुखद इस मायने में नहीं है कि पांचों की पांचों ट्राइबल सीटें जो है वो भाजपा हार चुकी है। आठ सीटों पर जो भाजपा की जीत हुई और एक उसके गठबंधन को मिला दे तो नौ सीटों पर भाजपा की जीत हुई है, एनडीए की जीत हुई है। भले ही भाजपा के लोग ये कहते हों कि विपक्ष से यानी इंडिया गठबंधन से परफॉर्मेंस उनका काफी बड़ा अच्छा है, चार सीटें ज्यादा हैं, लेकिन उनको ये भी गणित समझना चाहिए कि अगर आप बारह सीटों में से नौ सीटों पर आते हैं तो बारह बड़ा होता है, नौ बड़ा नहीं होता। आप विपक्ष के आंकड़े को लेकर के भले ही यूं कह दें कि उनको तो पांच सीटें आई हुई और हमारे पास नौ सीटें हैं, लेकिन सच्चाई तो आप भी समझ रहे हैं, सच्चाई जनता भी समझ रही है और सच्चाई झारखंड की राजनीति को परखने वाले लोग भी समझ रहे हैं। आप लगातार देख रहे होंगे कि शिवराज सिंह चौहान जो चुनाव प्रभारी, विधानसभा चुनाव के प्रभारी बने हैं, केंद्रीय कृषि मंत्री हैं, पूर्व मुख्यमंत्री हैं मध्य प्रदेश के, वो आते हैं तो कार्यकर्ताओं के लिए सम्मान समारोह का आयोजन होता है। वो किसी कार्यकर्ता के घर पर जाकर बैठ के खाना खाते हैं, नाश्ता करते हैं और कार्यकर्ताओं में एक उत्साह भर रहे हैं। लेकिन आखिर वो स्थिति क्या बनी हुई थी 2024 के लोकसभा चुनाव के समय, जब भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश स्तर के नेता कार्यकर्ताओं को कार्यकर्ता नहीं समझ रहे थे। पहली मर्तबा इतिहास में, भाजपा के इतिहास में ऐसा हुआ होगा कि जब चुनाव, बीच चुनाव के दौरान सो कॉज किया गया होगा। सो कॉज छोटे मोटे कार्यकर्ता को नहीं, एक विधायक को शो कॉज किया जाता है, एक निवर्तमान सांसद को शो कॉज किया जाता है, पांच पांच मंडल अध्यक्षों को शो कॉज किया जाता है। और अब जब चुनाव परिणाम सामने आ गए तो अब वही कार्यकर्ता भाजपा के लिए पूजनीय नजर आ रहे हैं। ये भारतीय जनता पार्टी के ही एक नेता का के बारे में ट्रोल हुआ था, वायरल हुआ था मामला कि दुमका के एक कार्यकर्ता के पिता का देहांत होता है और वो उसको उस समय भी डांटते हैं जब वो श्मशान घाट में अपने पिता की चिता के साथ रहता है। और इतना ही नहीं, एक नेता तो ऐसे हैं जो शो कॉज करते हैं, पार्टी के निर्देश पर करते हैं या खुद करते हैं, कैसे करते हैं ये अब तक क्लियर नहीं हुआ है। और शो कॉज करने वाले नेता के बारे में ये कहते हैं कि ये सामंतवादी प्रवृत्ति उनकी दिखाई देती है जब वो नेता जिसको शो कॉज किया जाता है, यानी जयंत सिन्हा जो हजारीबाग में निवर्तमान सांसद हैं, उनको जब शो कॉज किया जाता है और जब वो उसका जवाब देते हैं, बाजाबता तिथि समय के हिसाब से जवाब देते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब उनसे बातें की जाती है तो वो नेता प्रदेश के बड़े पद पर हैं, वो नेता कहते हैं कि ये उनकी सामंतवादी प्रवृत्ति झलकती है। जब भाजपा में इस तरह की स्थिति कायम हो जाती है तो तब भाजपा को याद आते हैं कार्यकर्ता। और यही वजह है कि अब भाजपा जो है सो लगातार विधानसभा चुनाव को ध्यान में रख करके अपने कार्यकर्ताओं के बीच में कार्यकर्ताओं को पूछ रही है। और आलम देखिए, धनबाद में विरोध, गोड्डा में विरोध। धनबाद में प्रदेश अध्यक्ष के सामने ही कार्यकर्ताओं ने विरोध किया था। जब वहां पर मंडल अध्यक्षों को सम्मानित करने के लिए प्रदेश अध्यक्ष गए हुए थे धनबाद में, जो कार्यक्रम लगातार चलाए जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, वहां पर कार्यकर्ताओं ने ही विरोध किया और बिना सम्मान किए प्रदेश अध्यक्ष को लौटना पड़ा। पूर्व कृषि मंत्री रणधीर सिंह जब गोड्डा गए तो गोड्डा में उनका विरोध किया गया, कार्यकर्ताओं ने ही विरोध किया। और ये साफ दिखाई देती है कि जो सबसे बड़े दल, राष्ट्रीय स्तर के दल हो, विश्व की सबसे बड़ी पार्टी हो, और जो ये दम भरती हो कि हमारे पास इतने सक्रिय कार्यकर्ता हैं, झारखंड में भी दिखाया गया था 25 लाख सक्रिय कार्यकर्ता हों, उस दल में जब इस तरह की स्थिति आती है तब बड़े नेताओं को सामने आना पड़ता है। और वही स्थिति अभी जो पैचअप की जो स्थिति, पैचअप की राजनीति हो रही है, लाख जो है सो चाहे हिमंता विश्व शर्मा कहते हो कि हम, हमारा परफॉर्मेंस लोकसभा चुनाव में अच्छा रहा, बाबूलाल मरांडी जी कहते हो कि हमारा परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा, शिवराज सिंह चौहान जी कहते हो कि हमारा परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा, लेकिन सच्चाई तो सामने है कि 12 सीट से घट के आप 9 सीट पर आते हैं एनडीए के, और जिसको 2 सीट मिला था वो 5 सीट पर जाता है।
और आपके गले से उन ट्राइबल सीटों की जो 26 फीसदी आबादी जो ट्राइबल की है, 26 फीसदी जो मतदाता ट्राइबल के हैं, उन सीटों पर आपको करारी हार देती है, जबकि आपने उन सीटों पर जबरदस्त तरीके से एक्सपेरिमेंट किया। जो गीता कोड़ा congress पार्टी में थी उसको ला करके सोचा कि चाईबासा फतह कर जाएंगे, सिंहभूम फतह कर जाएंगे, और फतह किए हुए सीट पर भी आपने वैसे लोगों को लाया जिसमें, जिससे आपको लगा कि शिबू सोरेन के परिवार में टूट हो जाएगी। तो जब तक राजनीति इस, इस रूप में रहेगी तो परेशानी होगी। और ऐसा नहीं है कि भाजपा ने सिर्फ 2024 के लोकसभा चुनाव में यह एक्सपेरिमेंट किया है। भाजपा अपने कार्यकर्ताओं से इतर जो आयातित सामान होते हैं उसको बढ़ावा देने में कभी कोई कमी नहीं की, चाहे वो 14 का विधानसभा चुनाव हो या 19 का विधानसभा चुनाव हो। आयातित कार्यकर्ताओं की भरमार रही और नतीजा तब निकलता है जब आयातित कार्यकर्ता आते हैं, जो सक्रिय कार्यकर्ता होते हैं पार्टी के, वो अपने आप को पार्टी से किनारे करते हैं या चुपचाप बैठ जाते हैं। और चुपचाप बैठने का ही नतीजा होता है कि जब कार्यकर्ता सक्रिय नहीं रहते हैं, जब कार्यकर्ता सिर्फ अपने वोट देने से मतलब रखते हैं, वो जो एक लोगों का हुजूम को लेकर के बूथ पर जाते थे वो काम नहीं होता है। बूथ स्तर पर पार्टी मजबूत नहीं होती है, बूथ स्तर के कार्यकर्ता घर घर जाकर के पार्टी के बारे में नहीं बताते हैं, तब ये परिणाम आता है जो पिछले लोकसभा विधानसभा चुनाव में आपने देखा कि भाजपा जो है सो 25 पर आकर सिमट के रह गई। और इस बार के लोकसभा चुनाव में भी आपने देख लिया कि 12 से घट के एनडीए 9 पर आ गई। लोकसभा चुनाव के पहले अगर ये पूरी तरह से पार्टी संगठन के बीच में चर्चा चल रही हो कि भाई जो जेवीएम के लोग थे उसको टिकट देने में कोई कोताही नहीं की गई, भले ही वो पहले भाजपा में शामिल हो गए हों, चाहे वो मनीष जायसवाल हो, ढुल्लू महतो हो, कालीचरण सिंह हो, ये बातें चर्चा में आई हुई थी। जिस चीज की चर्चा कभी भाजपा में नहीं होती थी वैसी वैसी चर्चाएं हुई हैं। तो जब भारतीय जनता पार्टी अपने मूल मुद्दे से भटक जाती है तब इस तरह के परिणाम आते हैं, क्योंकि झारखंड में भाजपा का अगर देखेंगे रिकॉर्ड तो शायद ही किसी राजनीतिक दलों का इतना अच्छा रिकॉर्ड रहा होगा लोकसभा चुनाव में और विधानसभा चुनाव में भी।
लोकसभा चुनाव में अगर आप देखेंगे उन्नीस में ग्यारह, बारह सीटें, उन्नीस सौ निन्यानवे में बारह सीटें, 2004 में भले ही फ्लॉप हुई एक सीटें आई, लेकिन फिर 2009 में अच्छी सीटें आई 2014 में 12 सीटें आई 2019 में गठबंधन मिला के 12 सीटें आई और फिर 2024 में आकर के वो सीटें, तीन सीटें घट जाती हैं। जब भाजपा अपने मूल मुद्दे से भटकती है, जब जब भटकी है भाजपा अपने मूल मुद्दे से, तब तब ये चुनाव परिणाम आए हुए हैं। 2004 में भी यही स्थिति बनी हुई थी। शाइनिंग इंडिया के नाम पर जो है सो कार्यकर्ताओं को नहीं पूछा गया, कार्यकर्ताओं को वैल्यू नहीं दिया गया था। और फिर अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर ऐसा लग रहा था कि मोदी के नाम पर ही वो जीत जाएंगे, जबकि प्रधानमंत्री मोदी ने अपने सभी सांसदों के साथ बैठक करके ये बातें कह दी थी चुनाव के पहले कि वो पुरानी स्थिति नहीं रह गई है, दो बार हमारे नाम पर चुनाव हो गया, अब अपने अपने कार्य के हिसाब से चुनाव में जाएं, जनता के बीच जाएं। और तब ये स्थिति होती है कि केंद्रीय मंत्री चुनाव हारते हैं, अनुसूचित जनजाति मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनाव हारते हैं, तो सवाल तो उठेंगे। अब रही बात अमित शाह के कार्यक्रम की। 2022 में अमित शाह ने झारखंड के सिंहभूम से लोकसभा चुनाव का शंखनाद किया था। उसके बाद संथाल परगना गए थे, संथाल परगना में उन्होंने कार्यक्रम किया था। और अब फिर 2024 का जब विधानसभा चुनाव होने को है और उसकी आहट हो चुकी है, अब अमित शाह आ रहे हैं पार्टी के विस्तारित कार्य समिति की बैठक करने के लिए। यानी विस्तारित कार्य समिति में सभी जिला के अध्यक्ष, सभी जिला की कार्य समिति, पूरे प्रखंड स्तर के मंडल अध्यक्ष के कार्यकर्ता उसमें शामिल होंगे। लगभग बीस हजार कार्यकर्ताओं का जमावड़ा शनिवार को जगन्नाथ मैदान, जो पहले प्रभात तारा मैदान था, वहां पर होने जा रहा है। पार्टी की ओर से भव्य तैयारी की गई है। लगातार पार्टी के प्रदेश स्तर के नेता उस स्थल को जाकर के भ्रमण कर रहे हैं, तैयारियों का जायजा ले रहे हैं, लगातार बैठकें हो रही हैं। शिवराज सिंह चौहान जो चुनाव प्रभारी हैं वो कार्यक्रम कर चुके हैं। हिमंता बिस्वा शर्मा फिर झारखंड लौट चुके हैं, झारखंड आ चुके हैं और बैठक में शामिल होना है। यानी तैयारी पूरी जोर तरीके जोर, जोर शोर से की जा रही है। और मुद्दा क्या है? मुद्दा अगर पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष होते हुए पार्टी की एक जंबो जेट कार्य समिति होने के बाद अगर विस्तारित कार्य समिति की बैठक चुनाव से पहले लेने के लिए केंद्रीय गृह मंत्री को आना पड़ रहा हो तो राजनीतिक गलियारे में चर्चा होती है और खास करके पार्टी के अंदरूनी स्तर पर चर्चा होती है। कई तो ऐसे कार्यकर्ता हैं जो पुराने कार्यकर्ता हैं, वो प्रदेश कार्यालय जाना छोड़ दिए हैं।
ये आलम बना हुआ है भारतीय जनता पार्टी के अंदर में। और उन्हीं सब चीजों की जब इंटरनल सूचना मिलती है पार्टी को कि संगठन में सब कुछ अच्छा नहीं है, संगठन को जिस ढंग से, आप देखिए शिवराज सिंह चौहान जब आए थे चुनाव परिणाम आने के बाद, और जब भाजपा कार्यालय के सामने एक वेंकट हॉल में अगर वहां पर कार्यक्रम होता और उस जगह कहते हैं कि बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा, विधानसभा का चुनाव लड़ा जाएगा, और उसके बाद फिर प्रदेश प्रभारी का बयान कुछ और आता है कि सामूहिक नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा, तो आप सोच सकते हैं किस तरह का जो है सो खटराग पार्टी के भीतर में है कि एक महीने पहले जो घोषणा की जाती है उस घोषणा पर प्रभारी उस घोषणा को आ, से इतर बात करते हैं। कई चीजें इसमें सामने आ रही हैं। अब सभी ट्राइबल नेताओं के घर में जो बड़े ट्राइबल नेता हैं उसके घर पर हिमंता बिस्वा शर्मा जाकर के मिलते हैं। वो चाहते तो अपने पास भी बुला सकते थे। यानी कहीं ना कहीं संगठन के स्तर पर जो है सो एका नहीं दिखाई दे रही है, या संगठन के भीतर जो है वो कार्यकर्ताओं में कलह व्याप्त है, अंदरूनी नाराजगी व्याप्त है। उस नाराजगी को दूर करने का प्रयास पिछले एक महीने से जो है, जब से प्रभारी बने हुए हैं शिवराज सिंह चौहान और हिमंता बिस्वा शर्मा सह प्रभारी बने हुए हैं, तब से कार्यक्रम के माध्यम से ये कार्य किए जा रहे हैं। और अब अमित शाह आ रहे हैं। मामला क्या बन रहा है, भाजपा जिन मुद्दों को उठाई है उस मुद्दे पर भी राजनीति अब गर्मा गई है। जिस बांग्लादेशी घुसपैठ को लेकर के भाजपा लगातार हमलावर है हेमंत सरकार पर, उसका जवाब हेमंत सरकार के मंत्रियों ने देना शुरू कर दिया है। आज ही दीपिका पांडे सिंह का बयान आया हुआ, जो कृषि मंत्री हैं झारखंड congress कोटे से वहां पर कृषि मंत्री हैं हेमंत सरकार में, कि आखिर गृह मंत्री हेमंत अमित शाह कर क्या रहे हैं। अगर उनकी पार्टी को लगता है कि बांग्लादेशी घुसपैठ हो रहे हैं तो उनको चुन के बाहर क्यों नहीं निकाल रहे हैं? क्या बॉर्डर की सुरक्षा का काम जो है सो राज्य सरकार का होता है? ये सवाल खड़े किए जा रहे हैं congress पार्टी के द्वारा, झारखंड मुक्ति मोर्चा के द्वारा। और लगातार इस मुद्दे को लेकर के भारतीय जनता पार्टी मीडिया में बयान दे रही है। मीडिया में कोई ऐसा दिन नहीं है कि बांग्लादेश घुसपैठ के मामले पर बयान नहीं आ रहे हैं। आज ही प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव का बयान आया हुआ है कि आदिवासियों की आबादी चौदह सोलह परसेंट घटती है तो मुस्लिमों की आबादी तेरह परसेंट बढ़ती है संताल परगना में। तो अब देखना यह है कि बांग्लादेशी घुसपैठ के मामले में चूंकि गृह मंत्री आ रहे हैं और बॉर्डर सिक्योरिटी का मामला मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के मामले में अंतर्गत आता है, तो इस पर उनका क्या जवाब होता है।
क्या सिर्फ ठीकरा राज्य सरकार पर फोड़ देने भर से काम हो जाएगा? क्या राज्य सरकार केंद्र सरकार के ऊपर ठीकरा फोड़ करके इस मामले में बच सकती है? ये तो सच्चाई है कि संथाल परगना में जो है सो बेटी रोटी का संकट आया हुआ है घुसपैठ के मामले में। जमाई टोला बन रहा है संथाल परगना में। साहेबगंज में के छह मुखिया, ऐसे छह सात मुखिया के नाम मेरे पास आए हुए हैं जो आदिवासी मुखिया है, महिला आदिवासी महिला मुखिया है, लेकिन उन्होंने शादी कर ली है मुसलमानों से और मुखिया पति हावी हो चुके हैं। नेशनल मीडिया में ये खबरें चली हुई है कि साहेबगंज में मुखिया पति ही पंचायत चला रहे हैं। ये तो राज्य सरकार का दायित्व बनता है। बॉर्डर का मामला भले केंद्र सरकार का जाता हो, लेकिन ये तो राज्य सरकार का दायित्व बनता है। बहरहाल मूल मुद्दे जो हैं, क्या अमित शाह कर पाएंगे कमाल, ये देखना होगा, क्योंकि लोक विधानसभा चुनाव का जो आगाज हो चुका है उसके बाद अमित शाह जब आ रहे हैं और विस्तारित कार्य समिति की बैठक में शामिल हो रहे हैं, अब उनका क्या दिशा निर्देश मिलता है पार्टी कार्यकर्ताओं को और उसके बाद पार्टी कार्यकर्ता कितने रेस होते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। बहरहाल आज के विशेष में इतना ही। आप हमारे साथ जुड़े रहें, हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
आप देख रहे हैं Live7.